महाशिवरात्रि पर उज्जैन शहर में 21 लाख दीप जलाकर नया रिकॉर्ड बनाया जाएगा। कलेक्टर ने स्वयंसेवी संस्थाओं को सेक्टर वार दीप प्रज्वलन की जिम्मेदारी सौंपी है। महाशिवरात्रि पर्व पर उज्जैन शहर में 21 लाख दीपक जलाए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। यही नहीं, इस दिन शिप्रा नदी के दोनों तटों पर रामघाट, दत्त अखाड़ा, सुनहरी घाट, नरसिंह घाट, रविदास घाट आदि घाटों पर 12 लाख दिए एक साथ जलाकर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया जाएगा। इस हेतु गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की टीम के 25 फरवरी तक उज्जैन पहुंचने की संभावनाएं बताई जा रही है। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में एक स्थान पर सर्वाधिक दीप प्रज्वलन का रिकॉर्ड अयोध्या में 3 नवंबर 2021 को नौ लाख इकतालीस हजार पाँच सौ इक्यावन दिए जलाकर बनाया गया है। दीप महोत्सव उज्जैन की कार्य योजना को अंतिम रूप देने के लिए सिंहस्थ मेला कार्यालय में कलेक्टर आशीष सिंह की अध्यक्षता में विभिन्न स्वयंसेवी संगठनों के पदाधिकारियों की बैठक आयोजित की गई है। बैठक में स्मार्ट सिटी के सीईओ आशीष पाठक, कार्यपालन यंत्री पीयूष भार्गव, जगदीश अग्रवाल, अशोक प्रजापत, विशाल राजौरिया, जगदीश पांचाल सहित 300 से अधिक स्वयंसेवी संगठनों के पदाधिकारी मौजूद थे। बैठक में कलेक्टर द्वारा विभिन्न घाटों पर दीप प्रज्वलन की सेक्टरवार जिम्मेदारी स्वयंसेवक संगठनों को सौंपी गई है। बैठक में कलेक्टर आशीष सिंह ने कहा कि उज्जैन शहर के लोग दीप महोत्सव से जुड़ रहे हैं, यह निश्चित रूप से ही अद्भुत है। उन्होंने बताया कि रामघाट पर कुल 12 लाख दीपक प्रज्वलित करने का लक्ष्य है। ये सभी दीपक 5 मिनट तक जलेंगे व इनको ड्रोन के माध्यम से कैप्चर किया जाएगा। रामघाट शिप्रा नदी तट पर दोनों ओर कुल 7 ब्लॉक बनाए गए हैं व 131 सेक्टेयर बनाए गए हैं। प्रत्येक सेक्टेयर में 100 वॉलंटियर्स की नियुक्ति की जाएगी, जो दीप प्रज्वलन के लिए जिम्मेदार रहेंगे। कलेक्टर ने कहा कि प्रत्येक वॉलंटियर के साथ एक पर्यवेक्षक की नियुक्ति भी की जाएगी, जिससे दीप प्रज्वलन के समय समन्वय बना रहे।
और बहुत अच्छी बात है कि जनता की भागीदारी इसमें बहुत बढ़ चढ़कर हमको देखने को मिल रही है। लोग लालायित हैं वॉलंटियर बनने के लिए, दीप लगाने के लिए। इस पूरे कार्यक्रम को हमने तीन चरणों में बांटा है। पहला चरण हमारा है घाटों पर, जिसमें हम लोग तेरह लाख दिए। पहले हमारा बारह लाख की प्लानिंग थी, हमारी बढ़ के वो तेरह लाख की प्लानिंग हो गई और जिसमें हमारे पास में अभी कम से कम ग्यारह हज़ार के आसपास वॉलंटियर्स के नाम आ गए हैं। सूची आ गई है अलग अलग संस्थाओं से जो खुद आकर जो है दिए जलाना चाहते हैं। तो तेरह लाख दिए हम लोग वहाँ पर लगाएंगे। इसके साथ साथ जो सार्वजनिक स्थान हैं, जिनमें विभिन्न मंदिर हैं, विभिन्न चौराहे, चौक और बगीचे वगैरह हैं, वहाँ पर हमारे चार लाख दिए लगेंगे। बाकी हम सभी घरों से ये अपील कर रहे हैं कि कम से कम पाँच दीपक जो है अपने घरों पर ज़रूर जलाएं।